वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप लोग यहाँ पे अपना जो प्रूफ है उसको यहाँ पे देख ही लो, क्योंकि बिना प्रूफ के आप लोगों को यहाँ पे बिल्कुल भी यकीन नहीं होने वाला है। आप देख सकते हो मेरी रैंक यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीरोइक के सिक्स स्टार है, वो भी सिर्फ सीज़न आने के दो दिन में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरी जो लॉबी है वो पूरी की पूरी नूब आई है। तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ कि आप कैसे नूब लॉबी लाते हो। एंड मैं आपको फर्स्ट राउंड की यहाँ पे क्लिप बता रहा हूँ एंड आपको बंदे को भी यहाँ पे किल करके बताने वाला हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे फर्स्ट राउंड में एम पाँच सौ ले लिए एंड अभी तक तो मुझे कोई भी यहाँ पे बंदा नहीं मिला है। एंड मैंने यहाँ पे ड्रॉप से सायतो ले लिया है, जो भी उसको बोलते हैं सायते जो भी। एंड यहाँ पे मेरे दो बंदे यहाँ पे नॉक ऑलरेडी हो चुके हैं एंड यहाँ पे अभी मेरा तीसरा बंदा भी नॉक हो जाएगा जब तक मैं यहाँ पे एक किल कर लेता हूँ। एक किल करने के बाद यहाँ पे दूसरा बंदा भी रश करता है, उसको भी एक प्यारा सा हेडशॉट एंड तीन बंदे यहाँ पे मैंने अकेले नहीं मार दिए हैं। तो आप देख सकते हो थ्री बंदे को मैंने किल कर दिया है वन वर्सेस फोर में एंड जो लास्ट बंदा है उसको भी मैं इजीली किल कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कितने ही इजीली मैंने किल कर दिया है। तो आपके इसमें भी ऐसे बंदे आएंगे जिसको आप वन we four में कोई भी एक बंदा ले जाएगा।
तो hey guys, I am Yash and you are watching Fact Yash sixteen. तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे बिना ग्लिच को यूज़ करें अपने अपोनेंट में नूब लॉबी कैसे ला सकते हो। ग्लिच को यूज़ करके गाइस आप लोगों की आईडी बैन होने के भी चांस बढ़ जाते हैं। एंड मैच मैचिंग ग्लिच को यूज़ करने के लिए आप लोगों को दो बंदे की ज़रूरत पड़ती है एंड दो डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है, जो कि बहुत से बंदे के पास अवेलेबल नहीं होते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको ग्लिच के बारे में बताने वाला हूँ। आप उसको ग्लिच बोलो या फिर ट्रिक बोलो, जिससे कि आपकी बहुत ही कम टाइम में ग्रैंड मास्टर लगा सकते हो। तो आज की इस वीडियो में आपको ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि आप बहुत ही कम टाइम में ग्रैंड मास्टर लगा सकते हो, वो भी आपके बिना किसी फ्रेंड की मदद से, या फिर आपको दूसरे दो डिवाइस की भी ज़रूरत पड़ने नहीं वाली है। आज के इस वीडियो में आपको ऐसी ट्रिक, बहुत ही इजी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे कि आपके सामने एकदम नूब लॉबी आएंगी एंड बहुत ही आप इजीली बंदे उनको किल कर सकते हो। जैसे कि आप मेरे बैकग्राउंड में गेम प्ले देख ही रहे होंगे, हम लोग कितने ही इजीली बंदे उनको किल करके मैच को बोया निकाल रहे हैं। मतलब मैंने इस ग्लिच को तीन गेम में यूज़ किया एंड मैं आपको तीनों गेम की क्लिप बताने वाला हूँ।
गाइस अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ मेरा जो फर्स्ट मैच था उसकी क्लिप आप इसमें देख सकते हो। मेरा एकदम गेम स्टार्ट हो चुका है एंड मेरे इसमें बहुत ही हाई लेवल्स के बंदे हैं, मतलब मेरे इसमें जैसे कि मेरे सिक्स स्टार एंड जो मेरा फ्रेंड है उसके यहाँ पे फिफ्टीन स्टार्स है। आप देख सकते हो हमारा जो गेम है यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है एंड अपन फर्स्ट राउंड की क्लिप यहाँ पे आपको दिखा देते हैं हमारे इसमें न्यू प्लेयर्स आए हैं कि नहीं। आप देख सकते हो हमारे जो फर्स्ट गेम में भी यहाँ पे पूरे न्यू प्लेयर्स आए हैं। ये है अपना second match and second match में आपको दिखाता हूँ कि अपने इसमें न्यू प्लेयर्स आए हैं कि नहीं आए। तो यहाँ पे जो अपना गेम है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। गेम स्टार्ट हो रहा है, जब तक आप वीडियो को लाइक कर ही दो। तो गाइस आपने यहाँ पे देख सकते हो अपने इसमें पूरे के पूरे न्यू प्लेयर्स आए हैं। एंड जो हमने थर्ड मैच खेला था उसमें गाइस हमारे साथ एक लॉल मोमेंट हो गया था। हम लोगों ने ग्लिच को अच्छे से यूज़ नहीं किया था, जिससे कि हमारे गेम में ग्रैंड मास्टर्स के प्लेयर आ गए थे। इसलिए आप लोगों को बोल रहा हूँ कि वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। एंड मैं अब आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोगों को कैसे इस ग्लिच को यूज़ करना है एंड आप लोगों को क्या गलती नहीं करना है जिससे कि आपके गेम में ग्रैंड मास्टर प्लेयर्स आ जाए। तो आप लोगों को इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है एंड बिना आपका टाइम वेस्ट करे अपन इस वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। मगर उसके पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना एंड वीडियो को भी लाइक जरूर करना।
तो चलिए शुरू करते हैं।
गाइस इस ग्लिच को यूज़ करने के लिए आप लोगों को एक पीसी प्लेयर्स की ज़रूरत पड़ने ही वाली है। अगर आपके साथ पीसी प्लेयर नहीं है तो आपका ये ग्लिच वर्क नहीं करने वाला है। आप लोगों को क्या करना है, आपके ग्रुप में एक पीसी प्लेयर एंड आपके इस ग्रुप में एक कोई ब्रॉन्ज या फिर सिल्वर का प्लेयर रख लेना है। जैसे कि मैंने एजेंट को पीसी प्लेयर रख लिया है एंड जो अपना बोधा दिख रहा है उसको मैंने प्लेटिनियम प्लेयर रख लिया है। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो अपना यहाँ पे गेम स्टार्ट हो रहा है एंड आप लोगों को पीसी प्लेयर की ज़रूरत ही पड़ने वाली है। गाइस पीसी प्लेयर इंडिया में बहुत कम है, इसलिए मैच मैचिंग के लिए भी कोई भी पीसी प्लेयर ही आगे आता है अपने अपोनेंट में, जिससे कि आपकी नूब लॉबी आ जाती है। तो आप देख सकते हो मेरा यहाँ पे गेम लग चुका है एंड दो मेरे इसमें नूब प्लेयर्स हैं एंड हम दोनों की रैंक ज़्यादा है, पीसी प्लेयर और यस सिक्सटीन यानी कि मैं। तो गाइस आपको भी फ्रेंड लिस्ट में आना है तो नीचे यू I D मिल जाएंगी, आप आ सकते हो। एंड आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरी पूरी की पूरी नूब लॉबी आ चुकी है। एंड आप लोगों को अब मैं बता दूं कि आप लोगों को क्या गलती नहीं करना है जिससे कि आपके अपोनेंट में ग्रैंड मास्टर प्लेयर्स आ जाएं। आप सोचोगे कि इस ग्लिच को यूज़ करने के लिए आप लोगों के सिर्फ ब्रॉन्ज के प्लेयर अपोनेंट में आ जाएंगे, वैसे ऐसा नहीं है। वैसे बहुत से बंदे क्या करते हैं, अपने अपोनेंट में ग्रैंड मास्टर प्लेयर्स को लाने के लिए भी इस ग्लिच को यूज़ करते हैं। तो आपको क्या गलती नहीं करना है मैं आप लोगों के यहाँ से बता देता हूँ। इसमें आप लोगों को बता दूं कि आपको क्या गलती नहीं करना है इस ट्रिक को यूज़ करते समय। जैसे आपका एक गेम ख़त्म हो जाता है एंड आप उस गेम को विन कर लेते हो। आप विन करने के बाद क्या करते हो, डायरेक्टली स्टार्ट कर देते हो नेक्स्ट गेम। आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। जो आपका पीसी प्लेयर है आपको उसको बोलना है कि भाई ग्रुप डिसबैंड करे एंड वापस से अपना गेम को वापस से ओपन करे। आप ऐसा नहीं करोगे तो आपके इसमें चांसेस रहेंगे आगे अपोनेंट में ग्रैंड मास्टर प्लेयर्स आने के। इसलिए आप इस गलती को मत करना एंड अपने पीसी प्लेयर्स को बोलना कि भाई बार बार ग्रुप को डिसबैंड करे। I hope guys ये जो ग्लिच मैंने आपको ग्लिच बोल लो या फिर ट्रिक बोल लो आपको अच्छे समझ आ गई होंगी। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक वॉच करना एंड फिर किसी वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ और नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए love you guys and bye bye.